नमस्कार, मेरा नाम है Shalini and you are watching me on online platform of Target with Alok. आज हम बात करेंगे गलवान घाटी में जो हमारे सैनिक शहीद हुए थे उनको सम्मान दिया गया है और इस सम्मान पर चाइना का क्या रिएक्शन है या चाइना की सरकार और मीडिया क्या बात कर रही है इस सम्मान पर, ये बातें चाइना को क्यों चुभ गई हैं जो हमने हमारे सैनिकों को सम्मान दिया है, इन सब बारे में आगे बात होगी। आइए देखते हैं। गलवान के शहीदों को भारत ने दिया वीरता का सम्मान, वो तो देना ही था। हाल ही में भारत ने गलवान घाटी के शहीदों को देश के सर्वोच्च वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आपको बता दें जो 26 जनवरी हाल में ही बीता हुआ है गणतंत्र दिवस, इस गणतंत्र बहत्तरवें गणतंत्र दिवस को हमने क्या किया है, भारत सरकार ने गलवान के शहीदों को सम्मान दिया है। ये कोई पहली दफा नहीं है, हमेशा से ये प्रथा चली आ रही है कि गणतंत्र दिवस को हमारे देश के सैनिकों को भारत सरकार जो है वो सम्मानित करती है और ये सम्मान भारत के राष्ट्रपति द्वारा दिया जाता है। तो लेकिन ये जो सम्मान है वो चुभ गया है चाइना की आंखों में, उसको बहुत दिक्कत हो रही है। क्यों दिक्कत हो रही है आगे बताते हैं। उल्लेखनीय है कि 15 जून 2020, अब आपको ये रिकॉल करने के लिए हम बता दें कि 15 जून 2020 को पूर्वी लद्दाख में हमला हुआ था गलवान घाटी में। गलवान घाटी ये सैटेलाइट इमेज है उसकी, ये देख रहे हैं आप, जो है यहीं पे हमला हुआ था। तो इस घाटी के हमले में भारतीय सैनिक, पूर्वी लद्दाख के गलवान घाटी में भारतीय सैनिकों और चीनी सैनिकों के बीच में एक हिंसक झड़प हुई थी। हमला नहीं कह सकते, एक झड़प हुई थी। ये झड़प भी कैसे हुई थी? धोखे में हुई थी। क्यों? क्योंकि उस वक्त अगर आप मई के फर्स्ट वीक से खबरों को फॉलो कर रहे होंगे तो आपको पता होगा कि जो है वहाँ पे जो माहौल है गर्म मई के फर्स्ट वीक से ही था, तो वार्तालाप हो रही थी आपस में। तो उसी वार्तालाप में क्या है, भारत के जो सैनिक हैं वो बातचीत करने के लिए गए थे, जिसमें धोखे से उन्होंने क्या किया था, ऐसे ट्रूप्स का इस्तेमाल किया था, मतलब बड़े जो लाठियां होती हैं हमारे यहाँ, उसमें क्या किया था कि उन्होंने कीलें गाड़ गाड़ के ब्रूटली हमारे सैनिकों पर हमला किया था। अच्छा, शुरू में क्योंकि उन्होंने धोखे से किया था तब तो वो शुरू में किए, लेकिन बाद में भारतीय सैनिक वहां पहुंच गए, उन्होंने अच्छे से सुताई की है। तो ये जो पूरा हिंसक झड़प हुआ था जिसमें भारत के 20 सैनिक शहीद हुए थे और चाइना के 39। लेकिन ये बात कौन कह रहा है? ये बात जो कह रहे हैं वो भारत की सरकार कह रही है, भारत के की मीडिया कह रही है। लेकिन ये बात को चाइना नहीं मानता, चाइना मानता ही नहीं कि ऐसा कुछ हुआ। उसने बोला ऐसा कुछ हुआ नहीं है, लोग कोरी बकवास कर रहे हैं। इसी वजह से ये जो अवार्ड है वो चाइना की आंखों में चुभ रहा है, क्योंकि चाइना क्या कर रही है, वो अपने यहाँ की देश की जनता को झूठ बोल रही है। झूठ अब बोलने की वजह क्या है? झूठ बोलने की ये वजह है क्योंकि उसके देश के सैनिक ज़्यादा मारे गए थे झड़प में झड़प में तो वो बताना नहीं चाहती अपनी जनता को कि हमारे इस कुकृत्यों की वजह से जो हम ये ऐसी हरकतें कर रहे हैं उसकी वजह से हमारे सैनिक मारे जा रहे हैं, और वो छिपा रही है। यहाँ तक कि मरे हुए सैनिकों को शहीद का दर्जा देना तो दूर की बात है, वो रिकॉग्नाइज भी नहीं कर रही है उन सैनिकों को। कोशिश कर रही है कि उनको चोरी छुपे क्या किया जाए, उनका दाह संस्कार कर दिया जाए। तो अब अगर ये खबर हमें चाइना की खबरें लग रही हैं तो ऐसे चाइना में भी हमारी खबरें जाएंगी कि भैया गलवान घाटी का जो हमला हुआ था उसमें हमारे यहाँ के सैनिक शहीद हुए थे। जब शहीद हुए थे उनको सम्मान हुआ था, तो चलो ठीक है, अगर बात हुआ कि चलो हमारे भारत के बीस सैनिक मारे गए तो सवाल बनता नहीं कि तुम्हारे एक दो मारे गए होंगे, हालांकि थर्टी नाइन मारा मारे गए, लेकिन वो मा, मानता ही नहीं, कुछ कुछ नहीं हुआ भैया, ऐसा हुआ ही नहीं है। क्यों बताएगा, क्योंकि गलती उसकी है, धोखे से हमला हुआ था। तो वो ये बात छिपानी छिपाना चाहता है, मतलब अपनी जनता को झूठ बोलना चाहता है। लेकिन वो अपनी जनता को कह क्या रहा है, आगे देखते हैं। ये जो है देखिए हमारे सैनिक किस तरीके से हमारी रक्षा के लिए खड़े रहते हैं। हम लोग आराम से रहते हैं फिर भी कितनी शिकायतें करते रहते हैं हर वक्त। अब एक और भारत जहां अपने शहीद सैनिकों को सम्मानित कर रहा है, वहीं चीन ने अभी तक अपने मृत सैनिकों को ना तो नाम को उजागर किया है और ना ही उन्हें शहीद का दर्जा दिया है। शहीद का दर्जा तब देगा जब नाम उजागर करेगा, वो नाम ही नहीं बताना चाहता, वो तो सब बंद करना चाहता है कि क्योंकि गलती उसकी है भाई, छुपाएगा, हम तो छिपाएंगे नहीं, क्योंकि झड़प की शुरुआत किसकी तरफ से हुई थी, चाइना के सैनिकों की तरफ से हुई थी। तो ये वाला किस्सा, और कोई भी जनता ये जो है वो मान ही नहीं सकती, उसको क्या है, हर जनता जो है वो सेंसिटिव है अपने देश के सैनिकों के लिए। जाहिर सी बात है भाई, हमें एक छोटी सी खरोच लग जाए तो हमें कितना बुरा लगता है। तो देश के सैनिक जो हैं वो तो अपने प्राणों की आहुति दे दे रहे हैं हमारी रक्षा में, तो उनको बुरा लगेगा कि हमारे देश के जो सैनिक हैं वो अपने प्राण तक गंवा दे रहे हैं और तुम उनको रिकॉग्नाइज तक नहीं करना चाहते हो। तो सोचिए कितनी बड़ी बात है और कितनी दुखद बात है जो चाइना अपने देश की जनता के साथ अपने यहाँ के सैनिकों के साथ कर रहा है। तो ये बात, इस बात को लेकर चाइना में उनकी जनता में पहले से ही आक्रोश है कि आप जो है ऐसी हरकत कर रहे हैं, तो इस बात को वो छिपाना चाहता है, दबाना चाहता है। उसी में भारत ने सम्मान समारोह में गलवान घाटी के सैनिकों को सम्मान दे दिया तो वो उसकी आंखों में चुभ गया। अब देखिए चीन के प्रोपेगेंडा अखबार, उसके बारे में कई सारे जो अखबार हैं वहाँ के रिपोर्ट्स हैं उनके बारे, उनकी कुछ रिपोर्ट्स को हमने यहाँ पे लिया है। जैसे कि चीन के एक प्रोपेगेंडा अखबार, प्रोपेगेंडा अखबार क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि ऐसे अखबार जो सरकार का माउथ पीस होते हैं, मतलब उनके जो एक्सपर्ट्स होते हैं अपनी बातों को उसी के जरिए जो है वो कहते हैं। कहने का मतलब जो बातें जैसी होती है वैसी नहीं बोलते, जो सरकार कहना चाहती है वैसी बातें बोलते हैं। इसीलिए यहाँ पे कहा गया है चीन के प्रोपेगेंडा अखबार ग्लोबल ग्लोबल टाइम्स की रिपोर्ट में चीनी एक्सपर्ट्स ने कहा है कि भारत तनाव बढ़ाने का प्रयास कर रहा है, भारत द्वारा गलवान के शहीदों को सम्मानित करने का फैसला एक उकसाने वाला कदम है। मतलब हमने, भारत ने जो है वो अपने सैनिकों को अगर सम्मान किया उसमें तुमको क्यों दुख लग रहा है, ये कोई उकसाने वाला फैसला हो सकता है, लेकिन वो यही बात कह रहा है अपनी देश की जनता को। वही अखबार वहीं पे नहीं रुका, उसने क्या लिखा, भारत नहीं चाहता कि सीमा विवाद का शांतिपूर्ण हल निकले। शांति की बात कर कौन रहा है, चाइना। मतलब हर समय उसने भारत का जिधर भी देखो उधर नाक पे दम किया हुआ, उधर एल ए सी पे जितने भी सीमा सुरक्षा के जो जो भी शांति समझौते वो दिखावे के लिए करता है, उनको तार तार करता है, ठीक है। उधर पाकिस्तान से मिलकर पाकिस्तान भी उधर एलओसी का करता रहता है। तो हंसी नहीं आएगी अभी पाकिस्तान बोले कि हम बहुत शांतिपूर्ण देश हैं तो हंसेंगे नहीं आप उस, उसकी बात पे। उसी तरह चाइना की भी हरकतें, उसने लिखा है कि भारत शांत सीमा विवाद का शांतिपूर्ण हल निकालना ही नहीं चाहता, ऐसा वो कह रहे हैं। फिर उसी रिपोर्ट में से आगे कहा गया है, क्योंकि बातचीत का सिलसिला चलता रहता है। अब नौवें राउंड के बैठक में सकारात्मक संकेत देखने को मिले, ऐसा चाइना कह रहा है, लेकिन चीन सब शांत करने के लिए संकेत भेज रहा है, जबकि उकसावे भरे भारत के उकसावे भरे कदम उठाने से दुनिया और चीन के लोगों को इशारा मिलता है कि सीमा विवाद सुलझाना और शांति स्थिरता कायम करना उनका मकसद नहीं है। क्या उकसाने भरे कदम क्या है? ये जो हमने बहत्तरवें गणतंत्र दिवस पे हमारे सैनिकों को सम्मान दिया है, इस बात को चाइना कह रहा है कि भारत ये उकसावे भरा कदम उठा रहा है और वो सीमा के विवाद सुलझाना ही नहीं चाहता है। इनका तो काम ही यही है, मतलब क्योंकि चाइना जो है काम ये ऐसे नहीं करता कि हमारा ऐसा हो गया, इनका एक विस्तारवादी नीति है, सिर्फ भारत के साथ नहीं, अब अपने बाकी पड़ोसी देशों के साथ भी ये ऐसी ही हरकत करता रहता है, अपनी विस्तार नीति नीति पे काम करता रहता है। कैसे काम करता है? ये जो झड़प होती है वो इस तरीके से होती है कि क्या करेगा कि जैसे अभी झड़प हुई, पचास कदम इनके सैनिक आगे आए, फिर झड़प हुई सौ कदम आगे आए, फिर झड़प हुई एक सौ पचास कदम आगे आए, फिर क्या कहेगा कुछ दिन बाद ये कहेगा वो जो हमारे सैनिक है वो तो फला तारीख से ही है, तुम सौ लोग क्या है झूठ बोल रहे हो। तो ये इसकी नीति का हिस्सा है कि झड़प हुई ठीक है कोई बात नहीं है, हम बाद में शा, शांति एक बैठक कर देंगे, कहेंगे सब शांति अब सब अच्छा होगा, हम कुछ नहीं करेंगे, कुछ समझौते कर लेंगे और फिर बाद में उन समझौतों को तार तार करेंगे और सीमा पर कुछ और करेंगे। उन सीमा पर जो हरकतें करता है उसका समझौते से कोई इसका खास लेना देना नहीं होता, ये अपने आप से करता रहता है ऐसी हरकतें। पाकिस्तान की तरह। वो क्या होता है ना, दोस्त का दुश्मन दोस्त होता है, उसी हरकत पे चलते हैं ये चाइना और पाकिस्तान। अब देखिए, महामारी, आर्थिक मंदी और किसान आंदोलन की वजह से भारत की सरकार शर्मिंदा है और चीन विरोधी कदम उठाकर घरेलू घरेलू मुद्दों से ध्यान भटकाना चाहती है। खुद अपनी जनता का जो है वो ध्यान भटका रहा है, लेकिन इल्जाम किस पर लगा रहा है? भारत पर। भारत के जो घरेलू मुद्दे हैं जैसे किसान आंदोलन और महामारी और फिर जो इकोनॉमिक क्राइसिस हम फेस कर रहे हैं, महामारी हम क्यों फेस कर रहे हैं? तुम्हारी वजह से, तुम हमें डाल के निकल गए तो हमें क्या, कितने देश परेशान हुए, और तो ट्रम्प की सरकार चली गई भाई साहब। मतलब उन्होंने क्या किया, महामारी में आर्थिक मंदी, किसान आंदोलन और ये जितने भी घरेलू मुद्दे हो रहे हैं, वो इनको बोल रही है कि भारत सरकार क्या कर रही है, अपने जनता का इन सब चीजों से वो शर्मिंदा है, क्योंकि जो भी घरेलू मुद्दे हैं, किसान आंदोलन हो, जीडीपी लो होना हुआ, और ये क्या हुआ, आर्थिक मंदी हुई, इन सब चीज़ों से भारत सरकार भारत की जनता का ध्यान भटकाना चाहती है। इसीलिए वो भारत की जनता का ध्यान किधर ले आ जा रही है, जो भारत चाइना विवाद है उस पर ध्यान ले जाके इन सब मुद्दों को वो इग्नोर करना चाहती है, क्योंकि भारत सरकार इन प्रॉब्लम्स की वजह से शर्मिंदा है। असल में चाइना जो है अपनी जनता का ध्यान भटकाना चाहता है, वो उनसे झूठ बोल रहा है, लेकिन इल्जाम किस पर लगा रहा है? भारत की सरकार पर लगा रहा है। और भारत सरकार के पास झूठ बोलने की कोई वजह नहीं है, क्योंकि इन्होंने क्या किया है कि जो शांति समझौते हुए उल्लंघन भारत सरकार ने तो किया नहीं है। ये उल्लंघन कौन कर रहा है? चाइना कर रहा है। तो चाइना छिपा रहा है, भारत छिपा नहीं रहा है, दिक्कत यहीं पे आ रही है। ये बात चाइना को पसंद नहीं आ रही है जो मुद्दे उजागर किए गए हैं, और उसके पेट में ये बात चुभ गई जो गलवान घाटी के सैनिकों को भारत ने अपने बहत्तरवें गणतंत्र दिवस में सम्मानित किया। अब हम बात करेंगे बहत्तरवें गणतंत्र दिवस 26 जनवरी 2021, जो भारत ने colonel B Santosh Babu commanding officer 16 Bihar regiment को अदम्य साहस का प्रदर्शन करते हुए अपने प्राणों की आहुति दी थी। इसके लिए commanding officer 16 Bihar regiment Santosh Babu ji को महावीर चक्र से सम्मानित किया गया है। जो 20 सैनिक हमारे शहीद हुए हैं उसमें से जो बिहार 16 रेजिमेंट की टीम थी उसको santosh babu जी लीड कर रहे थे, तो santosh babu जी को महावीर चक्र से सम्मानित किया गया है। आइए देखते हैं, ये वीरता का सबसे बड़ा पुरस्कार होता है परमवीर चक्र, और फिर सेकंड हाईएस्ट होता है महावीर चक्र। तो महावीर चक्र से santosh babu जी को सम्मानित किया गया है। फिर क्योंकि गलवान घाटी में हमारे टोटल 20 सैनिक शहीद हुए थे santosh babu जी को लेकर, तो बाकी सैनिक जो हैं 19 सैनिकों में से कुछ सैनिक जिन्हें वीर चक्र से सम्मानित किया गया है उनके नाम कुछ के मेंशन हैं जिनके महत्वपूर्ण योगदान थे। नायब सूबेदार नुदू, नुदू रमन सोरेन जी जो 16 बिहार रेजिमेंट से ही थे, नायब दीपक सिंह जी जो 16 बिहार रेजिमेंट से ही थे, हवलदार के पलानी जी जो 18 फील्ड रेजिमेंट से थे, हवलदार तेजिंदर सिंह जी जो 3 मीडियम आर्टिलरी रेजिमेंट से थे, सिपाही गुरतेज सिंह जी जो 3 पंजाब रेजिमेंट से थे, इन्हें वीर चक्र से सम्मानित किया गया है। आपको बता दें क्योंकि गलवान घाटी में जितने भी 20 सैनिकों को सम्मान दिया गया है वो सभी शहीद हैं, तो ये जो उनको सम्मान दिया गया है उनके सम्मान में उन्हें श्रद्धांजलि दी, दी गई है। ये क्या है, मरणोपरांत दी गई है, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। आपको बता दें कि ये जो सभी 20 सैनिक हमारे शहीद हुए थे गलवान घाटी में, ये सभी एक ऑपरेशन का हिस्सा थे। वो ऑपरेशन क्या था? ऑपरेशन स्नो लेपर्ड। ये ऑपरेशन किस चीज के लिए था? ये ऑपरेशन था जो गलवान घाटी में एक ऑब्जर्वेशन पोस्ट जो है इसकी स्थापना से जुड़े हुए थे बीसों सैनिक जो गलवान घाटी में अब शहीद हो चुके हैं चाइना के कुकृत्यों की वजह से और हमारे साथ आज नहीं है। भारतीय सेना ने गलवान के वीरों के लिए एक गैलेंट्स ऑफ गलवान स्मारक का निर्माण पूर्वी लद्दाख के पोस्ट 120 में किया है। ये जो गैलेंट्स ऑफ गलवान स्मारक का निर्माण किया गया है पूर्वी लद्दाख पोस्ट 120 में, ये कुछ ऐसा दिखता है। तो आप ये देखिए जो हमारे शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए ये बनाया गया है। आगे आप बात करते हैं, अभी जो है जगह बदल गई है लेकिन चाइना की हरकतें नहीं बदली हैं। हाल में ही 20 जनवरी 2021 को नॉर्थ सिक्किम के नाकुला क्षेत्र में भारतीय सैनिकों और चीनी सैनिकों के बीच में क्या हुआ है, फिर से टकराव हुआ है, जिसमें दोनों देशों के सैनिक जो हैं वो घायल हुए हैं। आइए देखते हैं इस मैप के थ्रू। ये गलवान घाटी जहाँ पे ये हमला हुआ है, हमारे 20 सैनिक शहीद हुए हैं। फिर यहाँ से आप आइए, चाइना का ये काम ही है, जैसे क्योंकि अनफॉर्चुनेटली ये हमारा पड़ोसी हो गया है, तो अभी देख रहे हैं ये जो है यहाँ पे इस एरिया में ये हमें जहाँ जहाँ पे बॉर्डर हमारा पड़ता है वहाँ पे चाइना परेशान करता रहता है, यहाँ खुद परेशान करता है, फिर इधर आ जाता है ये क्या पाकिस्तान से मिलकर परेशान करता है। चाइना जो है एलएसी पे जो है सुरक्षा नियम जो भी है, शांति सुरक्षा नियम जो है उनका उल्लंघन करता है, उधर वो पाकिस्तान एलओसी पर करता है। तो दुश्मन का दोस्त दोस्त होता है, उसी स्कीम पर ये दोनों लोग चलते रहते हैं। अब चाइना को देखिए, यहाँ के बाद जो गलवान घाटी का हमला हुआ था उसके बाद उसको चैन नहीं मिला था। देखिए यहाँ पे आ जाइए, ये जो सिक्किम हमारा है वो बेचारा फंसता है इनके साथ में, कहाँ, नेपाल, भूटान और ये चाइना के बीच में बफर स्टेट है जहाँ पे बेचारा फंसता है। अब ये बफर स्टेट में ये जो जगह है ये नाकुला क्षेत्र है। इस क्षेत्र में भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच में झड़प हुई है, जिसमें दोनों देश के जो सैनिक हैं वो घायल हुए हैं। असल में क्या है, ये जो चाइना है ऐसे नहीं है कि ऐसे ऐसे हमला होता है, सैनिक हमला कर देते हैं फिर ये होता है, नहीं, इसकी एक नीति है, विस्तारवादी नीति, जिसका प्रयोग ये हर जगह करता है। ऐसा नहीं सिर्फ भारत के साथ, इसके बाकी जो पड़ोसी देश हैं वो उनके साथ भी ये ऐसी हरकतें करता रहता है चाइना, क्योंकि इसका एजेंडा ही यही है कि हम जो है दिखाने के लिए शांति समझौता कर लेंगे, दिखाने के लिए सारी चीज़ें कर लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, फिर अपने मन की का काम करेंगे। मतलब एक होता नहीं जैसे ज़मीन का भूखा इंसान वैसी हरकतें करता है। क्या करेगा, किसी के 200 मीटर ज़मीन में आगे बढ़ेगा, फिर उस ज़मीन को क्या करेगा, इस्तेमाल करेगा अपने सुटेबिलिटी के हिसाब से, अपने फ़ायदे के हिसाब से, वो हमेशा सोचता रहता है। मतलब एक ह्यूमन सेंसिटिविटी होती है, उससे आगे बढ़ के सोचता रहता है। बस ये अपने आप को दुनिया में सबसे ज़्यादा ताकतफुल बनाने, ताकतवर बनाने के लिए ये ऐसी हरकतें चाइना करता रहता है। आज हमने बात की गलवान घाटी में शहीद सैनिकों को दिए गए सम्मान और उस पर चाइना की मीडिया और चाइना की गवर्नमेंट का जो रिएक्शन था उस बारे में। आगे नई टॉपिक के साथ आपको फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए thank you very much, keep watching.